हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार सभी लोगों को। तो यार आज कोई भी vlog नहीं आ पाया। आज मैं जो आपके सामने बैठा हूँ ये 48 घंटे से भी ज़्यादा हो गया शायद मैं जागा हुआ हूँ और मेरी आंखें आप लोग देख सकते हो काली काली हो गई हैं और मुंह एकदम उतरा हुआ है, ताकत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन जैसे कि मुझे सुबह नींद आती है तो वही स्लीपिंग पैटर्न चल रहा है, इस वजह से नींद नहीं आती। मैं कहाँ बिज़ी था? मैं मैं बिज़ी था, मेरे रिलेशन में एक बच्ची है और उस बच्ची की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी। वो लोग एडमिट थे तीन दिन से, हम लोग को बिल्कुल भी नहीं पता था। और आज अचानक बहुत सीवियर कंडीशन हो गई उसकी, तो कानपुर के केएमसी में वो भर्ती थी। एक्चुअली उसको चिकन पॉक्स भी था और छः सात दिन छः सात दिन से वन वीक से एटलीस्ट उसको थोड़ा सा वो था कफ, तो वो जो बच्चों में Double nimonia हो जाता है तो वो उसको हो गया था। तो आज हुआ ये कि ऑक्सीजन दो सिलेंडर उसके लगाए गए थे, या ऑक्सीजन में बड़ी उसको दिक्कत हो रही थी, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, ऑक्सीजन उसका बहुत कम हो जा रहा था। अगर ऑक्सीजन हटा दिया जाए तो फिर बहुत कम ही हो जा रहा था। और तो फिर आईसीयू में डॉक्टर ने रखा, फिर आईसीयू से डॉक्टर ने बोला कि डॉक्टर ने बोला कि आप इसको लेके जाइए अर्जेंट। अब हम हम लोग ख़ानदान, हम लोग के सब लोग, मेरे यहाँ पूरा ननिहाल, हम लोग आसपास ही रहते हैं। तो यार तो सब एक दूसरे के सपोर्ट के लिए खड़े रहते हैं हमेशा से, क्योंकि भले खुशियों में सब एक दूसरे के जाएं या ना जाएं, लेकिन जो ये सब चीज़ है इसमें हमेशा से सब लोग एक दूसरे के साथ हैं। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ यार, तो हम सब लोग शॉक्ड हो गए। मेरा तो सुनते ही मेरी हालत ख़राब हो गई और मैंने तो कंटिन्यू मैं बस दुआ ही पढ़ता रह रहा था। सबसे अच्छी दुआ यार ये है ना, अल्लाह ताला ना कहते नहीं आपकी पैदाइश नहीं, कहाँ पैदा होना वो नहीं कभी मिट सकता, कहाँ मरना है आपने वो कभी भी नहीं मिट सकता, कोई भी दुआ आपकी मौत नहीं टाल सकती। तो लेकिन उसके पहले की हर एक चीज़ें सही हो सकती हैं दुआ से। तो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये एक ऐसी दुआ है सिवाय मौत के बाकी हर एक चीज़ ये दिल से मांगी जाए तो अल्लाह ताला चाहेंगे तो ज़रूर इस चीज़ को सही कर देंगे। जितनी भी मुसीबत और प्रॉब्लम्स में आप लोग होंगे, कभी भी ट्राई करके देखना। तो मैं कंटिन्यू उसको पढ़ने लगा, पढ़ने लगा, पढ़ने लगा। मेरा यार मतलब ऐसी बात मुझे सुनने को मिली कि बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। जब हॉस्पिटल बोले आपको कि नहीं रख रहे हैं, आप अपने बच्चों को लेके जाइए, तब फिर वो भी अच्छा खासा हॉस्पिटल, तो आप क्या करोगे? तो सबके लिए बहुत ज़्यादा टेंशन थी। हम लोग भागे सुबह सुबह, तो मैं सोने ही जा रहा था तो नहीं सो पाया, मैं तुरंत लेके गया। फिर वहाँ पे हम लोग देखे, फिर बिल विल हुआ सब कुछ, फिर हम लोग लेके केएमसी से निकले तो रेजेंसी गए। रेजेंसी बहुत बड़ा हॉस्पिटल है कानपुर का, तो वहाँ से भी उन लोगों ने नहीं, नहीं रखा। तो फिर वहाँ से निकले तो फिर रतनदीप है रेव मोती के बगल में, वहाँ पे जाके हम लोगों ने एडमिट कराया। तो फिर अभी उसको वहाँ पे उस बच्ची को इन लोगों ने वेंटिलेटर पे रखा। अब इसकी हार्ट रेट जा रही थी 160 से 70 से भी ज़्यादा, या 170 तक जा रही थी। तो यार ये बहुत ज़्यादा इसमें ना ब्रेन हेमरेज का भी मसला हो सकता था और आ, कोमा में भी जा सकती थी। ये सब क्योंकि हार्ट रेट बच्चे का इतना ज़्यादा होगा तो बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं और जान का ख़तरा तो था ही, लेकिन सबसे ज़्यादा यार जो Double nimonia था ना बच्चों को, ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ थी, क्योंकि पूरा कफ चेस्ट में। खैर खैर अल्हम्दुलिल्लाह से डॉक्टर अच्छा मिल गया हम लोग को और बोला है कि एक दो दिन रखेंगे और अभी थोड़ा सा बेहतर है, अल्हम्दुलिल्लाह से बेहतर है। और अल्लाह से दुआ है कि वो बच्ची जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और सब कुछ बहुत अच्छा हो जाए, क्योंकि यार अगर आप नब्बे साल के हो, अस्सी साल के हो, सौ साल के हो, आपकी तबीयत ख़राब होती है, एक्सपेक्टेड होता है यार कि नेचुरल आप आप जा सकते हो इस दुनिया से। लेकिन यंग इंसान जैसे चला जाता है या कोई बच्चा अगर जिसको, जिसने दुनिया ही ज़िंदगी ही नहीं जी अपनी, तो यार वो ना सब्र नहीं होता बिल्कुल भी। तो यही सब चीज़ें और बाकी दुआ है आप लोग से भी मेरी बस यही गुजारिश है कि यार अपने बच्चों को और जो भी मेरे ख़्याल में बुज़ुर्ग में और बच्चों में ज़्यादा ये वाली प्रॉब्लम होती है, ये Double nimonia की। तो प्लीज़ आप लोग अपने आप को और बच्चों को और अपने बुज़ुर्ग को इस चीज़ों से बचाना। और बस इसलिए मैं आज कुछ भी नहीं बना पाया। और ठीक है, कल मिलता हूँ फिर आप लोगों से। जैसा कि मैंने कहा था कि रोज़ मैं vlog बनाऊँगा, रोज़ मैं कुछ ना कुछ तो पेश करूँगा, तो बस मैं करूँगा। जो लोग मुझे मिस करते हैं, जो नहीं देख पाते, उनके लिए मैंने ये समाधान निकाला है कि आप मुझे यहाँ पे देखो, ऐसे देखो, मैं ऐसे ही हूँ। <laughs> बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना ख्याल रखना और ऐसे ही मुझसे सारी ज़िंदगी प्यार करते रहना जब तक तुम मर ना जाओ, ठीक है।